सो हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो में। आइए जानते हैं यूपी की कुछ खास खबरें। मुख्य समाचार है, टॉप ट्रेंडिंग न्यूज़ है, अन्य राज्यों से भी बड़ी खबरें हैं। दरअसल आपको बता दें, अब सरसों का तेल आपको सस्ता मिलेगा। क्या करना होगा और कितना रुपए सस्ता है इसको जानेंगे। वहीं पर एलपीजी का सब्सिडी मिल रहा है आपके खाते में। अगर आपको भी पैसा नहीं मिला तो क्या करना है, आइए इसको जानते हैं। अगर आपके पास गैस सिलेंडर है तो आपको सब्सिडी मिलेगी। वही अब सरकारी राशन की दुकानों पर दूध, घी वगैरह भी मिलेगा, सस्ते दर पर होगा, गेहूँ चावल के साथ ही मिलेगा। अब आपको क्या क्या चीजें इसमें मिलेंगी ये जानेंगे। वहीं पर दुनिया का सबसे पुराना बरगद का पेड़ यूपी में मिला है, कैसी है इसकी पिक्चर और कहां पर है ये जानेंगे। आइए इसके बारे में पूरा अपडेट जान लेते हैं। वही 30 जून को होने वाला है बड़ा काम। योगी सरकार की पांच बड़ी घोषणाओं के बारे में आपको पता होना चाहिए। इस वीडियो में आप अंत तक बने रहिएगा क्योंकि आपके काम, आपके लाभ के लिए ये इंपॉर्टेंट जानकारियां दी गई हैं जिसे आपको देखना बेहद जरूरी है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, बात कर ले पहले खबर की तो योगी कैबिनेट का बड़ा फैसला है। पांच हजार में परिवार के सदस्य कर सकेंगे मुख्तारनामा। पावर ऑफ अटार्नी अब आसान नहीं होगा। यूपी कैबिनेट की बैठक में बड़ा फैसला हुआ है। अब पावर ऑफ अटार्नी पर रजिस्ट्री की तरह स्टाम्प शुल्क देना होगा। केवल परिवार के सदस्य आपस में पांच हजार रुपए शुल्क पर मुख्तारनामा कर सकेंगे। मंगलवार को कैबिनेट की बैठक में इस अहम प्रस्ताव को मंजूरी दे दी गई है। पर अखिलेश यादव ने भी सपाइयों को किया है आगाह। आपको बता दें, ना समझी मत करना वरना नुकसान की भरपाई नहीं हो पाएगी, ऐसा उनका बयान आया, यानी अखिलेश यादव का। और 2024 से पहले सपाइयों को अखिलेश ने किया है आगाह। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें, समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता प्रशिक्षण शिविर में अखिलेश यादव ने कार्यकर्ताओं को जीत का मंत्र दिया। उन्होंने पार्टी के लोगों से कहा कि 2024 की लड़ाई के लिए कोई नासमझी नहीं करनी है, वरना ऐसा नुकसान होगा कि भरपाई मुश्किल होगी। तो यूपी कैबिनेट में बड़ा फैसला ले लिया गया है। 15 वर्ष पुराने सरकारी वाहनों को कबाड़ करने का रास्ता साफ है। यूपी कैबिनेट ने दी है स्वीकृति। यूपी में अब केंद्र सरकार की कबाड़ नीति के तहत योगी कैबिनेट की मंजूरी के बाद 15 वर्ष पुराने सरकारी वाहनों को कबाड़ करने का रास्ता साफ हो गया है। अब प्रदेश में 15 वर्ष पुराने सरकारी वाहनों के पंजीकरण का नवीनीकरण भी नहीं होगा। तो शराब व बियर पीने वालों के लिए बड़ी खुशखबरी है, क्योंकि नहीं होगा जेब ढीली, क्योंकि योगी सरकार ने जारी कर दिया है निर्देश। तो जो कोई भी शराब या बियर पीता है तो उसको क्या बड़ी खुशखबरी मिली है, इसे आप ध्यान समझें, क्योंकि यूपी में शराब और बियर पीने वालों के लिए योगी सरकार ने राहत दी है। अब उन्हें दुकानदारों की मनमानी नहीं सहनी होगी, जेब ज्यादा ढीली नहीं करनी होगी। सरकार ने सभी अंग्रेजी व देसी शराब तथा बियर के फुटकर लाइसेंसी दुकानों पर रेट लिस्ट अनिवार्य रूप से लगाने का निर्देश दे दिया है, जिससे ज्यादा पैसा भी वसूला नहीं जाएगा। इसके साथ ही आबकारी विभाग के अपर मुख्य सचिव संजय आर भूसरेड्डी ने विभागीय अधिकारियों को निर्देश दिया है कि शराब के अधिकतम खुदरा मूल्य यानी एमआरपी से अधिक मूल्य पर मदिरा की बिक्री विक्रेताओं द्वारा किसी भी स्थिति में ना की जाए। खरीदारों द्वारा अधिकतम प्रिंट मूल्य देखकर ही भुगतान किया जाए। तो किसान निधि को लेकर अब तक का सबसे बड़ा अपडेट आ गया है। अगर आपको बारहवीं और तेरहवीं किस्त नहीं मिली थी तो इस चौदहवीं किस्त के साथ आपको पैसा मिलेगा, क्योंकि योगी सरकार ने कई सारे युद्ध स्तर पर कार्य किए हैं जो 10 जून तक चल रहे हैं, जिसमें एक प्रकार का शिविर चलाया जा रहा है और सारे डॉक्यूमेंट वगैरह सही किए जा रहे हैं। तो फोर्टीन किस्त कब आएगी, तो बहुत सारे लोगों का इसी बात का इंतजार है। तो डेट का ऐलान भी हो गया है। कैसे आप पीएम किसान निधि का आवेदन करेंगे ये आपको पता ही होगा, लेकिन कोई भी गलती हुई है तो आप उसे तुरंत सुधार लें, क्योंकि 10 तारीख तक आप इसको सुधार सकते हैं। फोर्टीन किस्त आपको बता दें पंद्रह जून तक आपके खाते में आएगी, क्योंकि अपर मुख्य सचिव कृषि विभाग की ओर से डॉक्टर देवेश चतुर्वेदी ने मीडिया को बताया है कि पीएम किसान सम्मान निधि की योजना पंद्रह जून के आसपास आ जाएगी। यानी ये पैसा आपको पंद्रह जून के आसपास मिल जाएगा, तो पंद्रह जून से पहले भी मिल सकता है और पंद्रह जून तक भी मिल सकता है। तो किसान निधि के आवेदन के लिए आप PM Kisan dot G O V dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। अगर आपको एक भी किस्त नहीं मिली तो अभी भी आपके पास समय है, आवेदन कर दे तो फोर्टीन किस्त का पैसा आपको कुल चार हजार रुपए मिलेगा। इसका कारण यह है कि तेरहवीं किस्त का पैसा यूपी में बहुत सारे किसान धारकों को नहीं मिला था, तो इस वजह से अब उन्हें फोर्टीन किस्त के साथ मिलेगा। तो एलपीजी की सब्सिडी को लेकर अब तक की सबसे बड़ी खुशखबरी आ गई है, क्योंकि आपको भी इसका लाभ मिलेगा। खुशखबरी है क्योंकि सरकार ने जारी की है एलपीजी सिलेंडर की सब्सिडी। आप भी फटाफट चेक कर लीजिएगा अकाउंट, क्योंकि आपको बता दें योगी सरकार जहां पर दो फ्री गैस सिलेंडर साल भर में दे रही है, तो वैसे ही राजस्थान के अशोक गहलोत सरकार की तरफ से पीएम उज्ज्वला योजना के लाभार्थियों को पांच सौ रुपए में एलपीजी सिलेंडर देने की घोषणा की गई थी। अब इस योजना को सरकार ने नए वित्तीय वर्ष एक अप्रैल से लागू भी कर दिया है। इसके लिए राज्य सरकार की तरफ से इंदिरा गांधी गैस सिलेंडर सब्सिडी योजना चलाई जा रही है। इसमें सरकार की तरफ से लाभार्थियों को महज पांच सौ रुपए में गैस सिलेंडर उपलब्ध कराया जा रहा है। तो चौदह लाख लाभार्थियों को मिलेगा पैसा। आपको बता दें चौदह लाख लाभार्थियों के बैंक अकाउंट में साठ करोड़ रुपए ट्रांसफर किए जाएंगे। योजना के तहत साल भर में बारह सिलेंडर पांच सौ रुपए की दर पर ही दिया जाएगा। तो मुख्यमंत्री ने इस मौके पर कहा, देखिए जो कहा है वो कर दिखाया है, वादा निभाया है। वैसे योगी सरकार का वादा कब पूरा होगा ये कमेंट करके आप जरूर बताइएगा, क्योंकि हर राज्य सरकार ने अपने वादे पूरे किए हैं और जो गैस सिलेंडर जितने दाम में देने की बात कही थी वो भी किया है। लेकिन अभी तक यूपी सरकार ने दो फ्री गैस सिलेंडर देने का वादा पूरा नहीं किया। तो अगर आप इस सरसों के तेल का इस्तेमाल करते हैं तो आपके लिए बड़ी खुशखबरी है, क्योंकि सरसों के तेल की कीमतों में गिरावट आई है। राशन कार्ड धारकों के लिए बड़ी खबर है, नियम में हुआ है बड़ा बदलाव। आपको बता दें राशन कार्ड धारकों के लिए बड़ी खबर सामने आई है। यदि अभी राशन कार्ड धारकों को सरकारी मुफ्त राशन योजना का लाभ उठा रहे हैं तो खबर आपके लिए है, क्योंकि दरअसल बढ़ती महंगाई के दौर में राशन कार्ड धारकों के लिए राज्य सरकार द्वारा महत्वपूर्ण फैसला लिया गया है। इसके साथ ही राशन कार्ड धारकों को उचित मूल्य की दुकानों पर सरसों का तेल सैंतीस रुपए सस्ता मिलेगा। राशन कार्ड धारकों को एक सौ दस रुपए प्रति लीटर की दर से सरसों का तेल उपलब्ध कराया जाएगा। तो सरकारी राशन की दुकान पे जो 35 आइटम मिलने वाला था उसकी शुरुआत हो चुकी है। अमेठी में सरकार की इस दुकान पर अब मिलेगा आपकी जरूरत का सामान। जानिए विभाग का मास्टर प्लान क्या है। यानी अगर आप अमेठी में इन शहरों में आते हैं तो आपको ये लाभ मिलेगा। दरअसल जिस राशन की दुकान पर आप सिर्फ राशन लेने जाते थे वहां पर अब आपको रोजमर्रा की सारी चीजें उपलब्ध हो जाएंगी। जी हां, शासन ने निर्देश दिया है कि राशन की दुकानों पर घरेलू उपयोग के सामान भी अब आपको प्राप्त होंगे। इस पहल से जहां एक तरफ उचित दर विक्रेताओं को सहूलियत होगी, वहीं ग्राहकों को भी कहीं ना कहीं सुविधा मिलेगी। सभी राशन की दुकानों पर इन सुविधा को मुहैया कराने का निर्देश भी दे दिया गया है। तो अन्य जिलों में भी इसकी शुरुआत हो जाएगी। जनपद में शासन की ओर से अंत्योदय पात्र गृहस्थी राशन कार्ड धारकों को राशन उपलब्ध कराने के लिए जनपद में कुल सात सौ पैंसठ दुकानें संचालित हैं, जिनमें सात सौ तिरपन दुकानें ग्रामीण क्षेत्र में आती हैं और बारह दुकानें नगर क्षेत्र में आती हैं। तो इन दुकानों पर अब जरूरत का सामान उपलब्ध होगा, जिसमें दूध, दही, तेल, साबुन, आटा, दाल, रिफाइंड और बच्चों के उपयोग में आने वाले सामान के अलावा टूथब्रश, कंघी, ये सभी कुछ शामिल है। जनपद में लगातार इसके लिए जन जागरूकता अभियान चलाया जा रहा है। मुख्य बाजार में शामिल राशन की दुकानों पर यह सुविधा उपलब्ध होगी।
तो यूपी के बुलंदशहर में मिला दुनिया का सबसे पुराना बरगद का पेड़। 500 साल से भी ज़्यादा है पुरानी इसकी उम्र। जी हाँ दोस्तों, आपको पता ही होगा कि दुनिया में सबसे पुराना बरगद का पेड़ यूपी के बुलंदशहर में मिला है। नहीं पता है तो आप इस बात को ध्यान समझे, क्योंकि यूपी के बुलंदशहर के नरौरा ज़िले में दुनिया का सबसे पुराना बरगद का पेड़ खोजा गया है। वैज्ञानिकों की एक टीम के अनुसार ये पेड़ कई आपदाओं और बीमारियों के बावजूद भी पाँच सौ साल तक जीवित है। भारत में बरगद के पेड़ों का पौराणिक और धार्मिक इतिहास काफ़ी पुराना है। इस पेड़ को जीवन देने और सुख समृद्धि को बढ़ावा देने का प्रतीक माना जाता है। अगर आपने कभी गौर किया हो तो लोग अक्सर इसे अपने घर के आसपास भी लगाते हैं। बरगद का पेड़ एक ऐसा पेड़ है जो हज़ारों सालों तक ज़िंदा रहता है और यही कारण है कि बरगद का पेड़ यूपी के बुलंदशहर में पाया गया है, जिसकी उम्र 500 साल बताई जा रही है। वैज्ञानिकों की एक टीम ने इस बारे में रिसर्च करते हुए दावा किया कि पूरी दुनिया में इससे पुराना बरगद का पेड़ अभी तक मौजूद नहीं है। वहीं तीस जून तक कर्मचारियों का तबादला कर सकेंगे विभाग। यूपी में नई ट्रांसफ़र पॉलिसी को योगी सरकार ने दी है मंजूरी। जी दोस्तों, उत्तर प्रदेश में योगी सरकार की नई ट्रांसफ़र पॉलिसी को मंजूरी दे दी गई है। इसके तहत तीस जून तक विभाग अपने स्तर से कर्मचारियों का तबादला करेंगे। इसके बाद सीएम की इजाज़त ज़रूरी होगी। वह यूपी में खुलेंगी छह प्राइवेट यूनिवर्सिटी, प्रस्ताव को योगी सरकार की मंजूरी है। इन जिलों को मिलेगा तोहफा। जय दोस्तों, उत्तर प्रदेश में छह प्राइवेट यूनिवर्सिटी खोले जाने का प्रस्ताव योगी आदित्यनाथ सरकार की कैबिनेट में मंजूरी दे दी गई है। मथुरा, फर्रुखाबाद, आगरा, गाजियाबाद और मेरठ में ये विश्वविद्यालय खोले जाएँगे। तो वहीं पर जब अपनी तकलीफ़ भूलकर सेल्फी लेने लगी महिला एक्ट्रेस से राजनेता बनी स्मृति ईरानी को अमेठी वालों ने दिया सेलिब्रिटी का दर्जा। जी हाँ दोस्तों, अमेठी की सांसद स्मृति ईरानी अपने इलाके में दो दिवसीय दौरे पर आई थी। उन्होंने गांव-गांव जाकर लोगों की समस्याएँ सुनी और उनका निदान निकालने के लिए अफसरों को कहा। इस दौरान अमेठी के लोग स्मृति ईरानी के साथ फ़ोटो खिंचाने को बेकरार नज़र आए। तो अप्रैल और मई में खूब बारिश हुई, लेकिन अभी तक मानसून का इंतज़ार हो रहा है। तो कब आएगा मानसून और कैसा रहेगा मौसम, इसको जान लीजिए। दिल्ली, एनसीआर, यूपी, हरियाणा, पंजाब और राजस्थान समेत उत्तर भारत के कई राज्यों में इस साल अप्रैल और मई थोड़ी राहत भरा रहा। अप्रैल और मई दोनों ही महीनों में रुक रुक कर अच्छी खासी बारिश हुई, जिससे पारा उतना नहीं चढ़ा। लेकिन अब सभी लोगों को गर्मी सता रही है और वो मानसून का इंतज़ार कर रहे हैं। आमतौर पर केरल स्थित तट पर दक्षिण पश्चिम मानसून एक जून को दस्तक दे देता है, लेकिन इस बार अब तक ऐसा नहीं हुआ है। मानसून की रफ्तार कम होगी तो क्या रहेगा असर? आपको बता दें, मौसम विभाग के जानकारों का कहना है कि कमज़ोर मानसून के चलते केरल से आगे पश्चिम और फिर मध्य और फिर उत्तर भारत में इसके आगे बढ़ने की रफ्तार कम होगी। हालाँकि ऐसा नहीं होता है, एक बार यदि मानसून कमज़ोर रहे तो फिर समस्या बनी रहेगी। वहीं लोकसभा इलेक्शन 2024 को लेकर अब तक का सबसे बड़ा अपडेट आ गया है। आचार्य प्रमोद कृष्णम बोले, अगर प्रियंका गांधी यूपी प्रभारी पद से हटती तो देश में मज़बूत होगी कांग्रेस। जी हाँ दोस्तों, कांग्रेस नेता आचार्य प्रमोद कृष्णम ने 2024 के लोकसभा चुनाव में राहुल गांधी की भूमिका पर भी बयान दिया और कहा कि वो संत की भूमिका में है, उन्होंने अध्यक्ष पद ठुकराया है। लखनऊ में 1000 एकड़ में बनेगा मेगा टेक्सटाइल और अपैरल पार्क, एक लाख युवाओं को मिलेगा रोज़गार। योगी सरकार राजधानी लखनऊ में पीएम मित्र मेगा टेक्सटाइल और अपैरल पार्क का निर्माण करेगी। इसके लिए योगी सरकार ने राजधानी के मलिहाबाद तहसील के मॉल ब्लॉक स्थित अटारी गाँव में भूमि को भी चिन्हित कर लिया है, जिससे एक लाख युवाओं को रोज़गार मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, एक हज़ार एकड़ में बनेगा मेगा टेक्सटाइल और अपैरल पार्क।
तो कुछ ही अपडेट था जो आपके साथ शेयर किया गया है। आई होप आपको ये पसंद आया होगा। इसी वीडियो के लिए, ऐसी जानकारी के लिए आप हमारे साथ जुड़े, चैनल को सब्सक्राइब करें जिससे हर अपडेट आपको सबसे पहले मिले। मिलते हैं नए अपडेट में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।